तो आज है शाम में मुकाबला इंडिया वर्सेस England और सबकी नजर है इस मैच पे, पूरा वर्ल्ड देखेगा। और क्योंकि एक तरफ साउथ अफ्रीका ने अफगानिस्तान को हरा के अपने फाइनल का टिकट कटवा लिया है, वो भी निगाहें होगी पूरी उनकी कि कौन सी टीम है दूसरी जो हमारे सामने खेलेगी। और देखो एज ए इंडियन हमें पता है indianteam जिस कैपेबिलिटी के साथ खेल रही है, जो उनके पास दमखम है, rohit sharma as a captain, virat kohli का बल्ला शांत रहा है, लेकिन सबने कमियां पूरी कर दी, सबने एज ए टीम की तरह ये पूरा टूर्नामेंट खेला है। कोई भी एक ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्लेयर नहीं है कि अकेले दम पे जिताता आया है इंडिया टीम को। बॉलिंग की भी बात करूं तो अर्शदीप सिंह, बुमराह, कुलदीप यादव, सबने कमाल किया है।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
ऑलराउंडर में अपने पास अक्षर पटेल जो हमेशा से बेहतरीन परफॉर्मेंस करते आए हैं और इस world cup में भी कई ऐसे मौके आए जहां पे जरूरत थी indianteam को, बखूबी खड़े उतरे हैं। हार्दिक पांड्या थे सामने जिन्होंने कई मैचेस जिताए हैं, तो सबके सब बेहतरीन टच में है और इंडिया टीम आसानी से England को बीट कर देगी, इसकी पूरी गारंटी है। लेकिन सबसे चिंता का विषय यह है कि यह है सेमीफाइनल, ये नॉर्मल मैच नहीं है, ये आपका सुपर एट मुकाबला नहीं है कि एक मैच हार भी जाओ तो आपके पास मौका है। यहां हारने की कोई गुंजाइश नहीं है, अगर आप हारे तो घर का रास्ता देख लीजिए। और कई बार मैंने देखा है यार, indianteam से किस्मत तो रूठ ही जाती है, ऐसा कुछ ना हो यही चाहते हैं। और बारिश हो रही है,
तो इस बार रिस्क लेने का ही नहीं है, बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का है।
बारिश होती रही तो इंडिया टीम फाइनल में पहुंच जाएगी। लेकिन देखो हम लोग cricket को स्पिरिट की तरह लेते हैं और हम चाहते हैं कि England को हरा के आगे जाए, ऐसा नहीं कि बारिश होती रहे यही दुआ करेंगे और ये सब नहीं। हम चाहते हैं एक मैच हो, अच्छा मैच हो और indianteam अपना दमखम दिखाए, England को हरा के कॉन्फिडेंट के साथ फाइनल में साउथ अफ्रीका का सामना करे। बाकी मुझे लगता है जो अभी सबसे ज्यादा चिंता का विषय है indianteam के लिए वो है virat kohli, क्योंकि ये ऐसा प्लेयर है जिसकी बहुत ज्यादा जरूरत है नॉकआउट मैचेस में, सेमीफाइनल फाइनल जैसे मैचेस में इनका बल्ला चलना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है indianteam के लिए, क्योंकि virat kohli जो कर सकते हैं वो कोई नहीं कर सकता। वो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंट है, वो प्रेशर झेलना जानते हैं, अपने आप को काम रखना जानते हैं, किसी भी प्रेशर हो, किसी भी सिचुएशन हो या कोई भी बॉलर हो, उनको पता है कैसे गेम को निकाला जाता है। वहीं बहुत सारे ऐसे हैं जो अनएक्सपीरियंस्ड है, इतना ज्यादा तजुर्बा नहीं है, तो वहां उनके हाथ पैर फूलने के चांसेस होते हैं, नर्वसनेस अपने आप आ जाती है जब ऐसे सिचुएशन में होते हैं, तो इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं virat kohli. अब virat kohli से अगर ओपन करवाएंगे तो मुझे लगता है कि पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाली बात है। ये पूरा टूर्नामेंट में उनसे ओपन करवा करवा के कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस की एल लगा दी है।
ऐसा मत करो मेरी जान।
अब हम as a viratkohli fan चाहते थे कि नंबर 3 पे खिलाओ, बट पता नहीं कौन ऐसा चाह रहा है कि उनको ओपन ही करवाया जा रहा। भाई भाई समझो, थोड़ी बुद्धि लाओ। एक मैच फेल को आप कह सकते हो कि अनलकी, दो मैच को अनलकी, तीन मैच, यहां तो इतने सारे मैचेस में virat kohli फेल होते हुए नजर आए जो मैंने कभी लाइफ में virat kohli को रेगुलरली इतना फेलियर नहीं देखा।
हाँ, ये समस्या है।
वो भी जब इन फॉर्म बल्लेबाज था, आईपीएल में धुआं उठा के आया था, ऑरेंज कैप सर पे थी, उसके बावजूद उनका रेगुलरली इस तरीके से फ्लॉप होना, अगर आप लोग अभी भी नहीं सोचे, नहीं समझ पाए, तो भाई क्या कह सकते, Virat Kohli को आप नंबर तीन खिलाइए, ओपन आप किसी और से करवा लीजिए, क्योंकि ओपन के लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। लेकिन नंबर तीन के लिए जिस तरीके से Virat Kohli गेम को चलाते हैं, सिचुएशन को समझ के, आपने बिल्कुल ही अलग रोल दे दिया यार। आपने उन्हें ऐसा बता दिया कि भैया जाओ, ब्रेंडन मैकलम टाइप होते हैं ना जो आते ही मारना चालू कर देते हैं, छह ओवर में ऐसा विस्फोटक, वो उनका गेम ही नहीं है। उनका गेम है कि पंद्रह बीस बॉल खेलने के बाद किसी की भी एल लगा सकते हैं, वाट लगा सकते हैं, एकदम तरीके से खेलते हैं, वो अलग ही Virat Kohli नजर आते हैं। लेकिन पहले बॉल से उनके पास उस तरीके का जो टेक्निक और उन तरीके का उन्होंने खेला ही नहीं है cricket. इतने लंबे समय से खेल रहे हैं indianteam के लिए और नंबर तीन के लिए खेल रहे हैं और इतने बड़े कारनामे किए, इतने बड़े रन बनाए हैं, तो अगर आज आपने ये गलती कर दी है उन्हें ओपन खिलाने की और फिर फेल हो जाते हैं और कुछ ऊंच नीच हो जाती है, तो उसका जिम्मेदार वही होगा जिन्होंने ये डिसीजन लिया है, क्योंकि Virat Kohli नंबर तीन के लिए बेस्ट है।
आपकी बात बिल्कुल सही है।
बाकी सबकी नजर रहेगी हार्दिक पांड्या के ऊपर, क्योंकि Hardik Pandya as a bowling, as a batsman, जब सिचुएशन ऐसी होती है जहां Indian team को सबसे ज्यादा जरूरत होती है तब उनका वहां पे आना होता है, और वो उस तरीके का गेम है उनका कि वहां से वो गेम बदल सकते हैं, ना सिर्फ बैटिंग में बॉलिंग में भी। अगर वो दोनों ही चीजों में कारनामे कर जाते हैं तो Indian team के लिए कहीं ना कहीं राह आसान हो जाएगी, क्योंकि England की टीम को हल्के में नहीं ले सकते। England बेहतरीन cricket पूरा टूर्नामेंट में खेलते हुए आई है और अलग ही तरीके के टच में नजर आ रही है। उनके सारे प्लेयर कहीं ना कहीं आईपीएल में आउट ऑफ फॉर्म नजर आ रहे थे, लेकिन जैसे ही world cup आया गजब का cricket खेल रहे हैं, चाहे बटलर हो चाहे बेस्ट हो, सबने तूफान उठाया हुआ है, तो हमें उनको हल्के में लेने की जरूरत नहीं है। बाकी पूरी नजर अपने बुमराह और अर्शदीप सिंह पे भी रहेगा, क्योंकि उन्होंने क्वालिटी गेंदबाजी की है यार पूरे world cup में, और उनका वही परफॉर्मेंस रहा सेमीफाइनल में, तो इंडिया के लिए टिकट कट जाएगा फाइनल में। और साउथ अफ्रीका को भी हम जानते हैं यार, उनके हाथ पैर अपने आप फूल जाते हैं, क्योंकि साउथ अफ्रीका ऐसे टीम है जो नॉकआउट मुकाबले में बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस करती है। हाँ, ये कहूंगा कि अफगानिस्तान कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा बुरा खेल गई, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर सौ डेढ़ सौ रन बन जाते ना बोर्ड पे, तो साउथ अफ्रीका की टीम ना लड़खड़ा सकती थी, लेकिन रन ही इतने कम थे कि वो आसानी से उन्होंने चेस कर लिया। बाकी Indian team England को हरा के फाइनल में पहुंच जाती है तो लिखवा के ले लो कि ये world cup हमारा है।
खाओ माँ कसम।
तो बाकी कमेंट में बताइए इंडिया वर्सेस England में किसका पलड़ा भारी रहेगा, क्या लगता है कि Virat Kohli को नंबर तीन पे खिलाना चाहिए या ओपन खिलाना चाहिए? आपकी राय जो भी है कमेंट में दीजिएगा। बाकी मेरे हिसाब से उनको नंबर तीन पे खेलना चाहिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।